नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बीए प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र में संत कबीर की साखियों का अध्ययन करेंगे। संत कबीर की साखियों में आज हम सुमिरन को अंग की साखियाँ लेंगे। सुमिरन को अंग में हमारे पाठ्यक्रम में कुल नौ साखियाँ संकलित हैं, जिनमें से प्रारंभ की चार साखियाँ आज हम लेंगे। तो साखियाँ इस प्रकार हैं। भगति भजन हरि नाम है, दूजा दुख अपार, मनसा बाचा कर्मना, कबीर सुमिरन सार। यहाँ मनसा से अर्थ मन से, वाचा से अर्थ वाणी से और कर्मना से अर्थ कर्म से लिया गया है और सार जीवन का मूल तत्व है। कबीर कहते हैं, भगवान का नाम स्मरण ही वास्तव में भक्ति और भजन है। उसके लिए किसी तरह का दिखावा करने की आवश्यकता नहीं है। भगवान को सच्चे मन से स्मरण करना ही सच्ची भक्ति है, भजन है। भजन के अलावा अन्य साधन असीमित दुख के कारण है, यानी वे सब आडंबर है, ढोंग है। कबीर कहते हैं, मन से, वाणी से, कर्म से भगवान को स्मरण करना चाहिए। और कबीर आगे कहते हैं, सुमिरन यानी नाम स्मरण ही सभी धर्मों का सार तत्व है। तो इस तरह से इस साखी में नाम की महिमा का प्रतिपादन है और इस साधना में किसी भी आडंबर के लिए कोई स्थान नहीं है। तो कबीर ने मन, वचन और कर्म से सच्चे मन से प्रभु को स्मरण करने की बात कही है। अगली साखी है, कबीर सुमिरन सार है और सकल जंजाल, आदि अंत सब सोधिया, दूजा देखो काल। यहाँ सुमिरन का अर्थ स्मरण, सकल यानी सभी या समस्त, और आदि अंत से हमारा तात्पर्य आरंभ और अंतिम, सोधिया का अर्थ है शोधा या अन्वेषण किया। तो इस साखी में कबीर कहते हैं कि नाम स्मरण सभी साधनों में श्रेष्ठ और भक्ति का मूल भाव है। अन्य सभी उपाय हठ योग, तीर्थाटन, मंत्रोच्चार, पूजा पाठ, नमाज, ये सब जंजाल हैं। सभी साधना रूपों को अच्छी तरह समझकर, शोध कर तथा उनकी आरंभिक स्थिति तथा परिणामों को समझकर इसी निष्कर्ष पर कबीर पहुँचे हैं कि अन्य सभी काल की तरह भयावह तथा नाशक हैं, यानी नाश करने वाले हैं।
तो इस साखी में कबीर ने सच्चे मन से भगवान को स्मरण करने की बात कही है और अन्य जो भी उपादान है, चाहे वो तीर्थाटन हो, मंत्रोच्चार हो, पूजा पाठ हो, नमाज़ हो, ये सब दिखावा है, ढोंग और आडंबर है। इस साखी में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है और भाषा अत्यंत सरल और सहज है। अगली साखी है, पंच संगी पीव पीव करे, छठा जो सुमिरे मन, आई श्रुति कबीर की, पाया राम रतन। पंच यानी पाँच, संग यानी साथी यानी पाँच इंद्रियाँ, श्रुति यानी श्रुति, स्मरण का, स्मरण की स्थिति, रतन यानी रत्न। कबीर इस साखी में कहते हैं, कबीर ने अपनी संपूर्ण चेतना को मत कर राम रूपी रत्न प्राप्त कर लिया है। कबीर कहते हैं कि मैंने मेरी संपूर्ण चेतना को मत कर, मंथन कर राम रूपी रत्न प्राप्त कर लिया है। उनकी प्रसव की स्थिति आ गई है क्योंकि उन्होंने आत्मा को ही राम के रूप में पा लिया है। इसका उल्लास पाँचों इंद्रियों में व्यक्त हो रहा है। ध्यान दें, पाँच इंद्रियाँ, नाक, कान, आँख, मुँह और त्वचा, सब जगह पी पी का शब्द निकल रहा है, यानी पाँचों ही इंद्रियों से पीव पीव की ध्वनि आ रही है और छठी इंद्री मन भी इसी का स्मरण कर रही है। यहाँ श्रुति शब्द विचारणीय है। श्रुति का अर्थ प्रसव की स्थिति लिया गया है, जो इस साखी के पूरे संदर्भ में ठीक अर्थ रखता है, इसलिए इसका अर्थ श्रुति या स्मरण भी लिया जाता है। राम की प्राप्ति में जो पीव पीव की पुकार है, उसमें वात्सल्य भाव की व्यंजना क्षीण हो जाती है। प्रीतम का ही दूसरा रूप पुत्र होता है। पुत्र के रूप में पति को पाना और पति के प्रति कृतज्ञता से भरकर पी की पुकार लगाना संभव है। इसी दृष्टि से यह अर्थ मान्य है। तो इस तरह से इस साखी के माध्यम से कबीर ने कहा है कि संपूर्ण चेतना को मथने के बाद, यानी मैंने पूरी तरह से मंथन करने के बाद राम रूपी रत्न प्राप्त कर लिया है।
और अब भगवान से साक्षात्कार हो गया है और पूरा मनुष्य का शरीर यानी पाँचों इंद्रियाँ, नाक, कान, आँख, मुँह और त्वचा, यहाँ पाँचों इंद्रियों की बात की गई और छठे मन की सभी पीव पीव कर रहे हैं, अर्थात सच्चे मन से स्मरण कर रहे हैं। तो इस तरह से कबीर ने इसमें भी स्मरण को महत्वपूर्ण माना है, जो सच्चे मन से होना चाहिए। अगली साखी है, मेरा मन सुमिरे राम को, मेरा मन राम ही आदि। अब मन राम ही हुए रया, शीस नवाबों का ही। कबीर कहते हैं, मेरा मन राम का स्मरण कर रहा है, मेरा मन राम का ही है और किसी का नहीं, और अब मन राम ही हो गया है, और ऐसी स्थिति में किसके आगे सिर झुकाऊं? क्यों? क्योंकि मन राममय हो गया है। मन में और राम में कोई अंतर नहीं रहा, ऐसी स्थिति में भेद समाप्त हो गया है। इसलिए कबीर कहते हैं कि यह भला किसके आगे सिर झुकाऊं। इस साखी में साधना की तीन स्थितियों का चित्रण है। पहली स्थिति है जब जीव अपने को भगवान से अलग मानकर उसके नाम का स्मरण करता है, और दूसरी स्थिति है जब जीवात्मा परमात्मा का रूप प्रतीत होने लगती है, और तीसरी स्थिति है जब आत्मा ही परमात्मा हो जाती है, द्वैत पूर्णतया मिट जाता है, अद्वैत की पूर्ण अनुभूति होने लगती है। ध्यान देना, कबीर पर शंकराचार्य के अद्वैतवाद का प्रभाव है। अद्वैतवाद का अर्थ होता है आत्मा परमात्मा का एकाकार होना। वैष्णव भक्ति और कबीर की भक्ति में यही मौलिक अंतर है। कबीर का भक्त राम का स्मरण करते करते राम ही हो जाता है। ध्यान देना, वैष्णव भक्ति में राम विष्णु के अवतार है जो दशरथ पुत्र हैं, लेकिन कबीर की भक्ति जो निर्गुण भक्ति है उसमें राम विष्णु के अवतार नहीं है, बल्कि निर्गुण निराकारी है, ब्रह्म है। तो इस तरह से कबीर का भक्त मन राम का स्मरण करते करते राममय हो जाता है, जबकि वैष्णव भक्त को भगवान का सामीप्य बोध तो होता है, किंतु राममय नहीं होता है। कू कर्म का प्राचीन परसर्ग आया है, जिसका यहाँ प्रयोग हुआ है। जैसा पहली पंक्ति में मेरा मन सुमिरे राम को को यानी विभक्ति है। तो इस तरह से कबीर ने इस साखी के माध्यम से अद्वैतवाद की बात कही है, आत्मा परमात्मा के मिलन की बात कही है कि सच्चे मन से स्मरण करने से मन राममय हो जाता है और प्रभु से, ब्रह्म से, निर्गुण निराकारी से एकाकार हो जाता है। तो इस तरह से कबीर की सुमिरन को अंग की चार साखियाँ हमने ली जो महत्वपूर्ण है। अगली कक्षा में सुमिरन को अंग की शेष साखियों को हम लेंगे। धन्यवाद।